सुप्रभात बच्चों, आज हम आ, संसार पुस्तक है जो कि हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का एक पत्र है, जो उन्होंने अपनी बेटी को, बेटी यानी इंदिरा गांधी जी को लिखा था। आज हम उस पत्र के विषय में पढ़ेंगे, जिसका नाम है संसार एक पुस्तक है या संसार पुस्तक है। पंडित जवाहरलाल नेहरू का जन्म 14 नवंबर अठारह सौ नवासी को हुआ था एवं उनकी जो मृत्यु हुई थी वो 27 मई उन्नीस सौ चौंसठ को हुई थी। जो उनका जन्म हुआ था वो 14 नवंबर उन्नीस सौ अट्ठा सॉरी अठारह सौ नवासी को और 27 मई उन्नीस सौ चौंसठ को उनका देहांत हुआ था। पंडित नेहरू आज़ाद भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे और बच्चों से उन्हें बहुत ज़्यादा लगाव था। जो बच्चे थे उन्हें अति प्रिय थे, उन्हें अधिक लगाव बच्चों से था। वे चाचा नेहरू के नाम से भी जाने जाते हैं, मतलब बच्चे उन्हें चाचा नेहरू के नाम से पुकारे जाते हैं और उनका जन्मदिन भी बच्चों बाल दिवस के रूप में मनाया जाता है। उनकी बेटी इंदिरा जब दस वर्ष की थी नेहरू, तब नेहरू जी ने उन्हें अनेक चिट्ठियाँ लिखी। जब उनकी बेटी जो इंदिरा गांधी थी वो दस वर्ष की थी, तब नेहरू जी ने उन्हें अनेक चिट्ठियाँ लिखी। इन, इनमें बताया गया है कि पृथ्वी की शुरुआत कैसे हुई। जो हमारी पृथ्वी है इसकी शुरुआत उनके पत्र में ये बताया गया है कि उसकी शुरुआत कैसे हुई और मनुष्य ने अपने आप को कैसे धीरे धीरे समझा और पहचाना। समझा, मनुष्य अपने आप को धीरे धीरे कैसे समझा और पहचाने का अर्थ है कि मनुष्य कैसे कैसे आत्मनिर्भर बना, वह कैसे अपने अंदर की जो कला है उसको जान सका, इसके विषय में बताया गया है। ये चिट्ठियाँ बच्चों में अपने आसपास की दुनिया के बारे में सोचने, समझने और जानने की उत्सुकता पैदा करती है। जो ये चिट्ठी है, ये जो छात्र हैं, जो बच्चे हैं, उन्हें, उनमें अपने आसपास, जो उनके आसपास का एक समाज है एवं जो दुनिया के विषय में सोचने, समझने और जानने की उत्सुकता पैदा करती है कि जो जो दुनिया है वहाँ कैसे विकसित हुई और कैसे लोगों ने नए नए आविष्कार हुए आदि, इसके विषय में उत्सुकता पैदा करती है।
नेहरू जी को अपने देश के बारे में बोलने, बताने में विशेष आनंद आता था। जो नेहरू जी थे, उनको अपने देश के विषय में कि हमने, हमारा देश, हमारा जो देश था उसने कैसे आज़ादी का, आज़ादी के लिए संघर्ष किया और क्योंकि हमारा देश पहले गुलाम था और अपनी आज़ादी के लिए उन्होंने कितने बलिदान दिए, कितना संघर्ष किया, ये सब कुछ बताने में उन्हें अत्यधिक आनंद आता था। ये सभी चिट्ठियाँ पिता के पत्र पुत्री के नाम पुस्तक में संकलित हैं। जो ये जो नेहरू जी की जो सभी चिट्ठियाँ हैं, जो उन्होंने अपनी बेटी को लिखी, इंदिरा गांधी को लिखी, वह पिता के पत्र पुत्री के नाम की जो एक पुस्तक है, उसमें ये सभी जो चिट्ठियाँ हैं, ये संकलित हैं। संसार पुस्तक है, इसी पुस्तक से साभार लिया गया। जो संसार पुस्तक है नाम का जो ये पत्र है, ये इसी पुस्तक से लिया गया है। पिता के पत्र पुत्री के नाम वाली जो पुस्तक है, उससे लिया गया है। खास बात यह है कि ये पत्र नेहरू जी ने अंग्रेजी में लिखे थे। जो ये सभी पत्र हैं, ये सभी पत्र पंडित नेहरू जी ने अंग्रेजी भाषा में लिखे थे और इनका हिंदी में अनुवाद हिंदी के मशहूर उपन्यास उपन्यासकार मुंशी प्रेमचंद ने किया है। जो हिंदी के जो मशहूर उपन्यासकार हैं मुंशी प्रेमचंद्र, उन्होंने नेहरू जी के सभी पत्रों का अंग्रेजी भाषा से हिंदी भाषा में अनुवाद किया है। पत्र, जब तुम मेरे साथ रहती हो तो अक्सर मुझसे बहुत सी बातें पूछा करती हो और मैं उनका जवाब देने की कोशिश करता हूँ। नेहरू जी इंदिरा गांधी को पत्र लिख रहे हैं कि जब तुम मेरे साथ होती हो, अर्थात जब तुम मेरे पास होती हो तो अक्सर मुझसे बहुत सी बातें पूछा करती हो, तो तुम मेरे से बहुत से विषय में जानना चाहती हो, उनके विषय में पूछती हो और मैं उनका जवाब देने की कोशिश करता हूँ कि जहाँ तक मुझे उन विषय में ज्ञात है, जहाँ तक मैं उन विषय, उन विषयों में जान सकता हूँ, मैं आपको जवाब देने की कोशिश करता हूँ। लेकिन अब जब तुम मसूरी में हो और मैं इलाहाबाद में, जो इंदिरा गांधी जी हैं वो मसूरी में हैं और जो पंडित जवाहरलाल नेहरू इलाहाबाद में, हम दोनों उस तरह बातचीत नहीं कर सकते। मतलब जब पास पास होते हैं तब बहुत सी बातें होती हैं और इंदिरा गांधी जी नेहरू जी से बहुत सी बातें पूछती हैं, किंतु अभी हम सामने बैठकर बातें नहीं कर सकते। इसलिए मैंने इरादा किया है कि कभी-कभी तुम्हें इस दुनिया की और उन छोटे बड़े देशों की जो इस दुनिया में हैं छोटी-छोटी कथाएँ लिखूं।
उन्होंने एक इरादा किया, उन्होंने एक बात सोची है कि कभी कभी मैं तुम्हें इस दुनिया की, कि कभी कभी मैं तुम्हें पत्र लिखूं और इस दुनिया के उन छोटे बड़े देशों की, जो इस दुनिया में, जो इस जो इस पृथ्वी में जितने देश हैं, उनके विषय में मैं तुम्हें छोटी छोटी कथाएँ लिखूं, जो छोटे या बड़े देश हैं, उनके विषय में कि उन दोनों देशों ने कैसे एक आविष्कार किए, कैसे वो एक बड़े पद पर बैठे, उनके विषय में मैं तुम्हें छोटी छोटी कथाएँ लिखूं।